नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Techno Return में। और आज के स्टूडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप corvus os को अपने realme x to के अंदर कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। और ये एक custom vendor रोम है, तो यहाँ इसकी installation process prebuilt vendor ROM से थोड़ी डिफरेंट है। So let's go. तो अभी मैं एल ओ एस यूज़ कर रहा हूँ जो कि एक stock vendor रोम है। तो अगर मुझे stock vendor रोम से custom vendor रोम को इंस्टॉल करना है तो मैं कैसे कर पाऊंगा, वही बताने वाला हूँ मैं आज के स्टूडियो में। तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो कस्टम रिकवरी को ओपन कर लेना है। तो अगर आपके फ़ोन के अंदर कस्टम रिकवरी इंस्टॉल नहीं है तो इससे पहले मैंने जो वीडियो बनाया था वो आप चाहे तो जाके देख सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर मैंने सब कुछ डिटेल में बताया है कि आप कस्टम रिकवरी को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और आप stock vendor custom ROM को भी कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप stock vendor रोम से custom vendor रोम इंस्टॉल करना चाहते हैं तो भी आपको ये मेथड फॉलो करनी है, और custom vendor रोम से custom vendor रोम इंस्टॉल करना चाहते हैं तो भी आपको यही मेथड फॉलो करनी है। तो ये बात का आपको यहाँ ध्यान रखना है। तो यहाँ custom recovery T W R P open हो चुकी है। तो यहाँ आपको वाइप में जाना है, उसके बाद एडवांस वाइप में जाना है और यहाँ आपको Dalvik cache system vendor data को सिलेक्ट कर लेना है। और इंटरनल यहाँ ऑप्शनल है, अगर आपको करनी है तो कीजिए, नहीं करनी है तो मत कीजिए, लेकिन डेटा तो आपका यहाँ इरेज हो ही जाएगा। तो ये बात आपको यहाँ ध्यान रखनी है। इसके अलावा यहाँ आपको वेंडर को भी सिलेक्ट करना है, तो ये बात आपको यहाँ ध्यान रखनी है, क्योंकि हम यहाँ custom vendor रोम इंस्टॉल कर रहे हैं इसलिए आपको यहाँ वेंडर को भी सिलेक्ट करना पड़ेगा। और इसके बाद आपको सिंपली स्वाइप टू वाइप करना है। तो मोबाइल यहाँ कम्प्लीटली क्लीन हो चुका है। अब आपको बैक जाना है, बैक जाना है और यहाँ आपको इंस्टॉल में जाना है और जहाँ आपने अपनी custom vendor based custom ROM को रखा है उस फोल्डर में जाना है। तो मैंने तो यहाँ एस डी कार्ड में रखा है, तो इसलिए मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये रही corvus os. तो यहाँ आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और स्वाइप करके फ्लैश कर देना है। तो यहाँ corvus os install होना स्टार्ट हो चुकी है। तो इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, तो आपको थोड़ी देर वेट करना होगा।
तो यहाँ custom ROM install हो चुकी है। तो यहाँ आपको डाल्विक और कैश को वाइप कर लेना है। इसके अलावा इसके अंदर इस बार जी एप्स इंक्लूडेड है, तो इसलिए इस बार मैं यहाँ जी एप्स फ्लैश नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद आप और फिर से वाइप के अंदर जाना है और यहाँ आपको फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करना है। यहाँ आपको यस टाइप करना है और एंटर करना है। उसके बाद आपको एडवांस वाइप में जाना है और यहाँ भी डाल्विक और कैश को वाइप कर देना है। तो यहाँ हमारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। तो अब आपको सिंपली अपने मोबाइल को रिबूट कर लेना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि corvus O S bootup हो चुकी है। तो चलिए मैं इसे जल्दी से सेटअप कर लेता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि corvus O S successfully install हो चुकी है। तो ये यहाँ फर्स्ट इंप्रेशन में तो मुझे काफ़ी स्मूथ रोम लग रही है। इसके अलावा आप यहाँ देख सकते हैं कि हमें इसके अंदर सितंबर का सिक्योरिटी पेज देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एल ओ एस के कंपेयर में इसके अंदर आपको customization थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा और बैटरी बैकअप वगैरह तो यहाँ custom ROM के अंदर आपको कमाल का ही देखने को मिल जाएगा। इस रोम का भी मुझे पता नहीं, लेकिन एल ओ एस मैंने तीन दिन यूज़ किया है और मुझे एल ओ एस के अंदर नॉर्मल यूजेज में एट our plus का बैटरी बैकअप देखने को मिला है। और जबकि मैंने उसकी चार्जिंग को ट्वेंटी से एटी के बीच में ही चार्ज किया है, चार्जिंग को ट्वेंटी से कम भी नहीं होने दिया और एटी परसेंट ज़्यादा मैंने चार्ज भी नहीं किया है। तो सिक्सटी परसेंट के चार्ज में ही मुझे इतना ज़्यादा बैटरी बैकअप देखने को मिला है। तो आप समझ सकते हैं कि बैटरी बैकअप कितना होगा।
इसके अलावा अगर custom rom के रिव्यू की बात करें तो उस पर भी मैं वीडियो जल्दी लेके आऊँगा, लेकिन पहले मैं यहाँ आपको सारी इंस्टॉलेशन मेथड बताना चाहूँगा ताकि मुझे बाद में आपको सारी वीडियो में इंस्टॉलेशन मेथड ना बतानी पड़े। तो दो वीडियो यहाँ खत्म हो चुकी है, अब सिर्फ यहाँ एक ही वीडियो बाकी है कि आप custom vendor रोम से stock vendor custom ROM को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो उसी के बारे में होने वाला है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो अगर आपको ये रोम भी इंस्टॉल करनी है तो आप इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। वैसे बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि गेमिंग के लिए corvus os काफ़ी अच्छी है। वैसे वो तो टेस्ट करेंगे तभी पता चलेगा कि गेमिंग के लिए ये रोम कितनी अच्छी है वो तो। तो मुझे यकीन है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।